अब थोड़ा इंतजार और और फिर चलेगी श्रीगंगानगर जयपुर के बीच सीधी ट्रेन। सीकर जयपुर के बीच सीधी ट्रेन के लिए जयपुर यार्ड रिमॉडलिंग और इंटरलॉकिंग के काम की टाइमलाइन तय, सितंबर तक पूरा होगा ये काम। श्रीगंगानगर जयपुर के बीच सीधी ट्रेन चलने का इंतजार कर रहे लोगों को कुछ समय बाद ये सुविधा मिल सकती है। श्रीगंगानगर से सीकर तक तो ट्रेन जा ही रही है, लेकिन अब रेलवे प्रशासन ने सीकर और जयपुर के बीच ट्रेन चलाने की कवायद शुरू कर दी है। सितंबर तक कवायद पूरी होने पर जयपुर और सीकर के बीच ट्रेन चलने लगेगी। तब श्रीगंगानगर भी पहले की तरह जयपुर से सीधे जुड़ जाएगा। श्रीगंगानगर जयपुर के बीच सीधा रेल संपर्क फरवरी 2012 से कटा हुआ है। तब इस मार्ग पर आमान परिवर्तन के लिए रेल यातायात बंद कर दिया गया था। लंबे समय के बाद श्रीगंगानगर से चूरू के बीच रेलगाड़ियां चलाई गई। अब कुछ समय से श्रीगंगानगर से सीकर तक सप्ताह में तीन गाड़ियां चलाई जा रही है। मिली जानकारी के अनुसार रेलवे प्रशासन जयपुर और सीकर के बीच रेल यातायात को जल्द से जल्द बहाल करना चाहता है। ऐसा होने पर श्रीगंगानगर से जयपुर तक भी ट्रेनें चलना शुरू हो जाएंगी। सीकर जयपुर के बीच सीधी ट्रेन चलाने के लिए जरूरी जयपुर यार्ड रिमॉडलिंग और इंटरलॉकिंग का काम करना बाकी है। इस काम की टाइमलाइन तय हो चुकी है। तीन सितंबर को इंटरलॉकिंग का काम पूरा होगा। इसके बाद सीकर से जयपुर के बीच ट्रेन चलाई जा सकेगी। रेलवे प्रशासन द्वारा जयपुर स्टेशन पर यार्ड रिमॉडलिंग कार्य के लिए ब्लॉक लिया जा रहा है। जयपुर यार्ड पर एक जुलाई से प्री नॉन इंटरलॉकिंग का काम शुरू कर दिया गया था। 14 अगस्त तक प्री नॉन इंटरलॉकिंग काम किया जाएगा। 15 से 25 अगस्त तक नॉन इंटरलॉकिंग का काम किया जाएगा। इस दौरान बड़ी संख्या में ट्रेनें प्रभावित होंगी। आपको बता दें कि वर्तमान में श्रीगंगानगर से सीकर तक सप्ताह में तीन रेलगाड़ियों का संचालन हो रहा है, लेकिन श्रीगंगानगर से जयपुर तक सीधी ट्रेन नहीं होने से लोगों को या तो बसों में सफर करना पड़ रहा है या फिर कोटा एक्सप्रेस में वाया बीकानेर, नागौर, मकराना लंबा सफर तय कर जयपुर जाना पड़ रहा है। जयपुर के लिए सीधी ट्रेन नहीं होने से श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ जिलों के हजारों लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।